Current Affairs Funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 14 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर लीजिए, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF कोर्स से संबंधित यदि आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Science and Technology Minister Doctor Jitendra Singh has announced setting up a memorial award in public administration in the field of academic excellence in memory of which former Indian president. पूछ रहे हैं कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस पूर्व भारतीय राष्ट्रपति की स्मृति में अकादमिक उत्कृष्टता के क्षेत्र में लोक प्रशासन में एक स्मारक पुरस्कार स्थापित करने की घोषणा की है। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो देखिए, डॉक्टर जितेंद्र सिंह जो कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी मिनिस्टर हैं, इन्होंने अनाउंस किया है कि जो हमारे फर्स्ट प्रेसिडेंट रहे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, इनके मेमोरी में एक public administration in the field of academic excellence इस तरह का एक अवार्ड सेटअप किया जा रहा है। यहाँ पर आपको जानना चाहिए कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ये भारत के पहले राष्ट्रपति थे। 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक का इनका कार्यकाल रहा है। यकीन मानेगा, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी का कार्यकाल कब से कब तक रहा, तो यहाँ पर कंफ्यूजन हो जाता है क्योंकि लंबा कार्यकाल रहा है 1950 से उन्नीस सौ बासठ तक का। आपको बता दें उन्नीस सौ सत्तावन में ये री इलेक्ट हुए थे, प्रेसिडेंसी के लिए री इलेक्ट हुए थे और ये इकलौते प्रेसिडेंट हैं जिन्होंने दो कार्यकाल अपने पूरे किए हैं। Geeta Gopinath has become the first woman and second Indian to feature on the wall of former chief economist of the International Monetary Fund, who was the first Indian to receive this honor. Geeta Gopinath अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की पूर्व मुख्य अर्थशास्त्रियों की दीवार पर प्रदर्शित होने वाली पहली महिला और दूसरी भारतीय बनी है। यह सम्मान पाने वाले पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, रघुराम राजन।
देखिए, गीता गोपीनाथ ये फर्स्ट वुमेन, पहली महिला, एंड सेकंड इंडियन, दूसरी भारतीय बन गई हैं जो कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी कि आईएमएफ की जो wall of former chief economist है इस पर दर्शाई गई हैं। आपको बता दें, इनसे पहले जिन्हें ये सम्मान मिला वो है डॉक्टर रघुराम राजन। ये फर्स्ट इंडियन थे जिन्हें ये सम्मान दिया गया था, क्योंकि ये 2003 से 2006 के बीच में आईएमएफ में chief, chief economist and director of research रह चुके हैं। आपको जानना चाहिए गीता गोपीनाथ ये अक्टूबर 2018 में आईएमएफ की चीफ इकोनॉमिस्ट अपॉइंट की गई थी और दिसंबर 2021 में इन्हें आईएमएफ की फर्स्ट डिप्टी मैनेजिंग डायरेक्टर नियुक्त किया गया है। Which bank has signed an MOU with the Indian Air Force for Rakshak Plus scheme? किस बैंक ने रक्षक प्लस योजना के लिए भारतीय वायुसेना के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है पंजाब नेशनल बैंक। जानेगा, पंजाब नेशनल बैंक ने इंडियन एयरफोर्स के साथ एक MOU, memorandum of understanding sign किया है अपनी पीएनबी रक्षक प्लस फ्लैगशिप स्कीम के लिए। तो इसके तहत इन्होंने जो भी डिफेंस पर्सनल हैं उनके लिए कुछ स्पेशली डिज़ाइंड प्रोडक्ट्स लॉन्च किए हैं, उनको प्रोवाइड कराएंगे। तो इसमें जो भी सर्विंग डिफेंस पर्सनल हैं या फिर रिटायर्ड हैं या फिर ट्रेनीज हैं, तो उनको personal accidental cover insurance, air accidents, air accidental insurance, तो इस तरह की स्कीम इनको प्रोवाइड कराई जा रही है। बाकी पंजाब नेशनल बैंक के बारे में आप जानते हैं कि MD and CEO Atul Kumar Goyal हैं। हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। टैगलाइन है the name you can bank upon. बात इसमें इंडियन एयरफोर्स की भी हुई है, तो आपको जानना चाहिए चीफ ऑफ एयर स्टाफ हैं air chief marshal Vivek Ram Chaudhari. Name the Secretary General of the Organization of Petroleum Exporting Countries OPEC who recently died. Petroleum निर्यातक देशों के संगठन ओपेक के महासचिव का नाम बताइए जिनका हाल ही में निधन हुआ। ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मोहम्मद बार्किंडो। तो देखिए जो ओपेक है इसकी फुल फॉर्म भी आपको जाननी चाहिए, organisation of petroleum exporting countries. तो इसके सेक्रेटरी जनरल मोहम्मद बार्किंडो का 63 ईयर की एज में निधन हो गया है। आपको बता दें ये नाइजीरियन थे और अगस्त 2016 से ओपेक के सेक्रेटरी जनरल के तौर पर कार्य कर रहे थे। ओपेक के बारे में आपको जानना चाहिए कि टोटल 13 कंट्रीज़ इसमें शामिल हैं। ये अपने आप में एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। इसकी स्थापना 14 सितंबर 1960 को बगदाद, इराक में, जो इसके फर्स्ट 5 मेंबर रहे ईरान, इराक, कुवैत, सऊदी अरब और वेनेजुएला, इनके द्वारा की गई थी। और 1965 के बाद से इसका हेडक्वार्टर्स वियना, ऑस्ट्रिया में है। लेकिन आपको एक इंटरेस्टिंग बात ये जाननी चाहिए, हेडक्वार्टर्स तो इसका ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रिया में है, लेकिन ऑस्ट्रिया खुद ओपेक का मेंबर स्टेट नहीं है।
अगर हम करंट ओपेक मेंबर्स की बात करें तो ये सभी ओपेक मेंबर्स हैं, जिसमें Algeria, Angola, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Republic of Congo, Saudi Arabia, United Arab Emirates and Venezuela शामिल हैं। कई बार ओपेक कंट्री से संबंधित क्वेश्चन आता है और मैंने भी कई बार देखा है कि ऐसा पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन ओपेक में शामिल नहीं है। तो कई बार मैंने देखा ऑप्शंस में लीबिया और नाइजीरिया दोनों ही रहते हैं, तो याद रखिएगा ये दोनों ही मेंबर कंट्री हैं। जनरली जब पता नहीं होता कि ओपेक में कौन है या कौन नहीं है तो इन दोनों पर ही निशाना जाता है कि या तो लीबिया नहीं है या फिर नाइजीरिया नहीं है। तो याद रखिएगा ये दोनों ही अफ्रीकन कंट्री इसमें शामिल हैं, लीबिया भी और नाइजीरिया भी। Union Minister Doctor Jitendra Singh inaugurated Tihan test bed for autonomous navigation at which IIT. केंद्रीय मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने किस आईआईटी में स्वायत्त नेविगेशन के लिए तिहान टेस्ट बेड का उद्घाटन किया? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा आईआईटी हैदराबाद। देखिए Union Minister of State Science and Technology Doctor Jitendra Singh, इन्होंने Tihan test bed for autonomous navigation इसको इनॉग्रेट किया है आईआईटी हैदराबाद के कैंपस में। आपको बता दें तिहान ये एक state of art autonomous navigation facility है जिसके तहत जो unmanned ground and aerial vehicles को डेवलप किया जा सकता है। इसका मतलब क्या है, अनमैंड यानी कि जैसे ड्रोन हो गया जिसमें चालक की ज़रूरत ना पड़े, या फिर कोई इस तरह की गाड़ी हो गई जिसमें चालक की ज़रूरत ना पड़े, अपने आप ही वो चले। साइकिल हो गई, कई तरह की साइकिल भी होती हैं जो अपने आप ही चलती हैं, है ना, ऑटोनोमस होती हैं। अच्छा, बाकी आपको तिहान की फुल फॉर्म जाननी चाहिए, technology innovation hub on autonomous navigation. आपको बता दें ये जो पूरा प्रोग्राम है इसको Union Ministry of Science and Technology द्वारा फंड किया गया है। 130 करोड़ रुपए का इसका बजट है। A 94-year-old sprinter from India, Bhagwani Devi Dagar, won a gold medal at the World Masters Athletics Championships that was held in the following country. Bharat की चौरानवे वर्षीय धावक भगवानी देवी डागर ने निम्नलिखित देश में आयोजित विश्व मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा फिनलैंड। जानिएगा चौरानवे साल की स्प्रिंटर भारत से भगवानी देवी डागर, इन्होंने वर्ल्ड मास्टर्स एथलेटिक्स चैंपियनशिप जो कि टेम्पर फिनलैंड में आयोजित की गई, यहाँ पर गोल्ड मेडल जीता है। तो 100 मीटर्स स्प्रिंट थी और सीनियर सिटीजन कैटेगरी में इन्होंने स्प्रिंट किया और टोटल 24.74 सेकंड्स की टाइमिंग में इन्होंने अपनी ये 100 मीटर की रेस पूरी की। गोल्ड मेडल जीता, ये हरियाणा से हैं।
How many Indian origin women featured on Forbes annual list of America's richest self-made women? Forbes की अमेरिका की सबसे अमीर स्वनिर्मित महिलाओं की वार्षिक सूची में कितनी भारतीय मूल की महिलाओं को शामिल किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 5। देखिए फोर्ब्स हर साल एक लिस्ट निकालता है, इसका नाम होता है America's richest self made women. तो इसमें 5 भारतीय मूल की महिलाओं को भी जगह मिली है। इसमें वह वो सभी विमेन एंटरप्रेन्योर्स हैं, एग्जीक्यूटिव्स हैं, एंटरटेन एंटरटेनर्स हैं जिनकी नेटवर्थ 215 मिलियन यूएस डॉलर से ज़्यादा की है। तो देखिए अगर हम नंबर 5 की बात करें, नंबर 5 मतलब इंडियन ओरिजिन की मैं बात कर रहा हूँ, इंडियन ओरिजिन की जो है उनमें नंबर 5 पर कौन है? ये रेशमा शेट्टी हैं और ओवरऑल जो इनकी रैंक है इस लिस्ट में वो 97 है। नंबर 4 पर इंदिरा नूई हैं और ओवरऑल इनकी रैंक कितनी है? 85। नंबर 3 पर नेहा नरकेडे है, 57 इनकी ओवरऑल रैंक है। नंबर 2 नीरजा सेठी हैं, 24 इनकी रैंक है। और भारत की ओर से जो इंडियन ओरिजिन वुमेन है इनमें सबसे बेस्ट रैंक जयश्री वी उल्लाल की है और इनकी ओवरऑल इस लिस्ट में रैंक 15 है। अगर हम टॉप 3 की बात करें तो कौन-कौन है? डियाने हेनरिक्स, ये एबीसी सप्लाई कंपनी की चेयर हैं, और जूडी फॉकनर, ये एपिक सिस्टम्स की सीईओ, जूडी लव, ये रिटेल एंड गैस स्टेशन से संबंधित इनका बिजनेस है। ये देख सकते हैं हम top 3। Who has been appointed as chief foreign coach of Indian pistol team? भारतीय पिस्टल टीम के मुख्य विदेशी कोच के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मुंखबयार दोरसुरेन। तो देखिए National Rifle Association of India ने 2 time Olympic medalist shooter Munkhbayar Dorjsuren, जो कि मंगोलियन जर्मन है, इन्हें chief foreign coach of the national pistol team नियुक्त किया गया है। आपको बता दें आईएसएसएफ वर्ल्ड कप ये चैंगवान कोरिया में चल रहा है। The Indian tech industry has directed the Indian tech industry has directly generated over how many jobs in the US according to a new report from NASSCOM. NASSCOM की एक नई रिपोर्ट के अनुसार भारतीय तकनीकी उद्योग ने अमेरिका में सीधे सीधे कितनी नौकरियां पैदा की हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा 2 लाख। देखिए महत्वपूर्ण रहता है, नास्कॉम से संबंधित कोई रिपोर्ट है, फिक्की की कोई रिपोर्ट है, एसोचैम की कोई रिपोर्ट है, नीति आयोग की कोई रिपोर्ट है, ये सभी महत्वपूर्ण रहती हैं।
तो यहाँ पर एक रिपोर्ट जारी की गई है नैसकॉम के द्वारा, जिसमें इन्होंने कहा है कि जो इंडियन टेक इंडस्ट्री है इसने अमेरिका में 103 बिलियन यूएस डॉलर का रेवेन्यू जनरेट किया है और 2,07,000 लोगों को जो है एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड कराया है। ऐसा इसने कहा है अपनी रिपोर्ट में। Impact of Indian technology companies on the US economy और building the current and future US workforce, role of the Indian technology industry in the US. इस रिपोर्ट को कमीशन किया गया है आईएच मार्केट के द्वारा। नास्कॉम की full form National Association of Software and Service Companies है। प्रेसिडेंट देवजनी घोष हैं इसकी। चेयरमैन कृष्णन रामानुजम है, हाल ही में अपॉइंटमेंट हुई है, महत्वपूर्ण है। हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है और इसकी स्थापना 1 मार्च 1988 को हुई थी। बात कर रहे हैं हम नास्कॉम की। Which of the following has forged a collaboration with Connected Life for digital health solutions? निम्नलिखित में से किसने डिजिटल स्वास्थ्य समाधान के लिए कनेक्टेड लाइफ के साथ सहयोग किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा अपोलो हॉस्पिटल्स। तो देखिए अपोलो हॉस्पिटल्स ने कोलेबरेट किया है कनेक्टेड लाइफ के साथ, जिसके तहत जो अपोलो हॉस्पिटल का AICVD टूल है इसको कनेक्टेड लाइफ के डिजिटल सॉल्यूशन के साथ इंटीग्रेट किया जाएगा। जो ये AICVD टूल है ये जो भी कार्डियोवैस्कुलर डिजीज़ हैं उनके रिस्क को प्रिडिक्ट करता है। National Health Authority and which of the following will develop a national health claims exchange as a digital platform to settle health claims? राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण और निम्नलिखित में से कौन स्वास्थ्य दावों को निपटाने के लिए एक डिजिटल प्लेटफॉर्म के रूप में एक नेशनल हेल्थ क्लेम्स एक्सचेंज विकसित करेगा? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा IRDAI। देखिए IRDAI यानी कि Insurance Regulatory and Development Authority of India, इसने national health national health authority के साथ मिलकर डिसाइड किया है कि हम एक नेशनल हेल्थ क्लेम्स एक्सचेंज को डेवलप करेंगे ताकि जो हेल्थ इंश्योरेंस क्लेम्स हैं, जो कैशलेस हेल्थ इंश्योरेंस क्लेम्स हैं, उनका निपटान जो है वो जल्दी हो सके। तो ये एक डिजिटल प्लेटफॉर्म रहेगा। बाकी आपको जानना चाहिए नेशनल हेल्थ अथॉरिटी के CEO RS Sharma हैं, IRDAI के चेयरमैन देवाशीष पांडा हैं। इसकी स्थापना 1999 में हुई थी। हेडक्वार्टर्स हैदराबाद तेलंगाना में है। Nokia has partnered with which institution to set up networked robotics centre of excellence? Nokia ने network robotics centre of excellence स्थापित करने के लिए किस संस्थान के साथ साझेदारी की? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा ISC Bengaluru.
तो नोकिया ने यहाँ पर Indian Institute of Science Bengaluru इसके साथ एक पार्टनरशिप की है, जिसके तहत ये आईआईएससी बेंगलुरु में Nokia Centre of Excellence in Network Robotics इसको स्थापित करेगा। नोकिया की बात करें तो सीईओ पेका लुंडमार्क है और हेडक्वार्टर्स इस्पो फिनलैंड में है। तो फिनलैंड की कंपनी है ये, याद रखिएगा नोकिया। बाकी आपको जानना चाहिए कि आईआईएससी बेंगलुरु के रिसर्चर्स हाल ही में चर्चा में रहे क्योंकि इन्होंने एक टेक्नोलॉजी डेवलप की है जिसके तहत बायोमास से हाइड्रोजन को प्रोड्यूस किया जा सकता है। Which NBFC has received an approval from the RBI to open 150 new branches across the nation? किस एनबीएफसी को देश भर में 150 नई शाखाएं खोलने के लिए आरबीआई से मंजूरी मिली है? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा मुथूट फाइनेंस। तो gold loan non banking finance company है मुथूट फाइनेंस। इसे हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से अप्रूवल मिल गया है कि ये देश भर में 150 नई ब्रांचेस ओपन कर सकता है। मुथूट फाइनेंस की बात करें तो हेडक्वार्टर्स कोची केरल में है। Group chairman George Jacob Muthoot हैं, इसके एमडी अलेक्जेंडर मुथूट हैं। इसी तरह की एक न्यूज़ है कि मन्नापुरन फाइनेंस इन्होंने वीपी नंद कुमार को अपना मैनेजिंग डायरेक्टर एंड सीईओ के रूप में फिर से इनको अपॉइंट किया गया है, रीअपॉइंट हुए हैं। Which country's cricket association has announced that men and women cricketers receive equal pay? किस देश के क्रिकेट संघ ने घोषणा की कि पुरुष और महिला क्रिकेटरों को समान वेतन मिलेगा? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा न्यूजीलैंड। तो देखिए न्यूजीलैंड क्रिकेट और प्लेयर्स एसोसिएशन इन्होंने एक फाइव ईयर डील साइन की है जिसके तहत चाहे इंटरनेशनल लेवल हो या फिर डोमेस्टिक लेवल हो, यहाँ पर जो विमेंस प्लेयर हैं और जो मेंस प्लेयर हैं इन दोनों को हर एक फॉर्मेट में कोई भी हर एक कंपटीशन में जो है समान वेतन मिलेगा, सेम मैच फीस इनको मिलेगी। Which insurer has launched cyber voltage insurance plan? किस बीमाकर्ता ने साइबर वोल्टेज बीमा योजना की शुरुआत की? ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस। देखिए एसबीआई जनरल इंश्योरेंस ने cyber voltage insurance plan launch किया है। इसके तहत जो भी इंडिविजुअल्स हैं वो अपने आप को कवर कर सकते हैं यदि साइबर रिस्क या फिर साइबर अटैक के कारण उनका उनको कोई फाइनेंशियल लॉस हुआ है उसके लिए। हाल ही में हमने देखा था कि एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस से संबंधित हमने एक क्वेश्चन ये देखा था कि इसने बैंक अश्योरेंस पैक्ट साइन किया है पश्चिम बंगा ग्रामीण बैंक के साथ। ये एसबीआई लाइफ इंश्योरेंस की बात है। और पारितोष त्रिपाठी इनको एसबीआई जनरल इंश्योरेंस का एमडी एंड सीईओ नियुक्त किया गया है। अच्छा, यहाँ पर ये एसबीआई जनरल इंश्योरेंस है यहाँ पर, है ना, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस याद रखिएगा, एसबीआई जनरल इंश्योरेंस है ये ऑप्शन में।
अच्छा, एक बात है, ये जो कुछ ऐसे करंट अफेयर्स की कुछ ऐसी न्यूज़ होती हैं जैसे आज हुई, फिर उसके बाद दो तीन बाद, दो या तीन दिन बाद फिर से आ जाती है, फिर उसके बाद दो तीन दिन बाद आती रहती है। जैसे S B I general insurance और S B I life insurance के बारे में हमने काफ़ी करंट अफेयर्स देखे हाल ही में। तो एक बार अगर मैंने आपको बता दी कि एम डी सी ओ ये है, इसकी टैगलाइन ये है, तो फिर वो अगर दो तीन दिन बाद फिर से आती है तो मैं उसको जो है समझता हूँ कि वो आपको याद रहेगा। उसको मैं बार बार रिपीट नहीं करता, क्योंकि PDF जो होती है उसमें फिर वो बार बार एक ही चीज़ रिपीट होती रहती है, उससे लेंथ भी उसकी थोड़ी बढ़ जाती है। बाकी ये है कि इतना तो आपको भी याद रखना चाहिए कि एक बार बता दिया तो वो कम से कम एक हफ्ते तो आप याद रखें। जैसे एडलविस इंश्योरेंस है, उससे संबंधित हमने हाल ही में दो तीन करंट अफेयर्स देखे, तो मैं आपको पहले बता दिया था, एक दो हफ्ते पहले मैंने आपको बता दिया था जो भी उसके हेड वगैरह हैं और जो भी उसकी टैगलाइन वगैरह है, किस पर कहाँ पर लोकेट है वो, ये सब मैंने आपको बता दिया था। फिर अभी हमने कल परसों उससे संबंधित एक और क्वेश्चन किया तो उसमें मैंने आपको नहीं बताया था, है ना। तो ये आप खुद भी तो रिकॉल कर सकते हैं कि अभी तो बताया था। तो ये बार बार जो है मैं इस चीज़ से बचता हूँ कि उस चीज़ का रिपीटेशन बार बार ना हो। हाँ, फिर से अगर पंद्रह सोलह दिन बाद फिर से अगर वो न्यूज़ आएगी तब फिर मैं आपको वो प्रोवाइड कराऊंगा कि कौन उसके हेड हैं, ठीक है। तो अपने आप को इतना नाजुक भी मत बनाइए कि बिल्कुल हर चीज़ सामने चाहिए। ये मैं इसलिए कर रख कह रहा हूँ क्योंकि एक कमेंट इस तरह का आया था। अपने आप भी तो आप सर्च करने की आदत डालिए, तभी तो आप आगे बढ़ेंगे। हर चीज़ बिल्कुल सामने आ जाए इस तरह की आदत बिल्कुल मत डालिए। पिछले बार आपको बताऊँ तो कई एस्पिरेंट्स के सिलेक्शंस हुए जो कहीं और से शायद पढ़ते हो या फिर हमारे यहाँ से ही पढ़ते हो, पर उन्होंने मुझको मैसेज किया था कि उनके हमारे करंट अफेयर्स उनके लिए हेल्पफुल रहे। तो पूरा उनका सिलेक्शन हो गया, तब उनके मैसेज आए मेरे पास कि सर हमारा सिलेक्शन हो गया है और बहुत बहुत धन्यवाद, हम जो है आपके PDF के सब्सक्राइबर भी रहे। तो क्या उन लोगों को भी कोई दिक्कत लगी थी? वो लोग भी तो अपना पढ़ रहे थे ना, क्योंकि उन लोगों ने अपने आप को इतना सॉफ्ट नहीं बनाया कि बिल्कुल हर चीज़ सामने ही चाहिए। वो करंट अफेयर्स देखते थे और फिर अपना जो है अपना भी वर्क करते थे, अपनी भी सेल्फ स्टडी करते थे। तो अगर कुछ चीज़ मान लीजिए मुझसे छूट जाती है तो आप उसको खुद भी तो कवर कर सकते हैं। सब चीज़ हर साधन तो अवेलेबल है। मैं न्यूज़ नहीं कह रहा हूँ, मैं छोटी छोटी चीज़ें कह रहा हूँ कि अगर किसी का एमडी चीफ मेरे से छूट गया है, फिर हेडक्वार्टर छूट गया, वैसे तो मैं हर चीज़ कवर करने की कोशिश करता हूँ। तो ये बात आप ध्यान रखें। Who has been appointed as the president of the Association of Indian Universities? भारतीय विश्वविद्यालयों के संघ के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा सुरंजन दास। देखिए, Jadavpur university vice chancellor Suranjan Das, इन्हें एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज़ का प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है और एक जुलाई से अब एक साल तक के लिए इनका टेन्योर रहेगा।
Which state or UT launched the Mission Kushal Karmi program to upskill construction workers? निर्माण श्रमिकों को बढ़ाने के लिए किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने मिशन कुशल कर्मी कार्यक्रम शुरू किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा दिल्ली। तो देखिए दिल्ली गवर्नमेंट ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया है जिसका नाम है मिशन कुशल कर्मी। इसके तहत जो भी लेबरर्स जो रजिस्टर्ड हैं Delhi building and other construction workers welfare board के साथ, तो उनके लिए skill development training course provide कराया जाएगा, उनको ट्रेनिंग दी जाएगी। अच्छा, अब ये पंद्रह सोलह दिन की जो ट्रेनिंग होगी, अब इसमें उनका काम भी छूटेगा क्योंकि वो लोग ट्रेनिंग लेंगे तो काम वगैरह पर नहीं जा पाएंगे, तो इसके लिए बयालीस सौ रुपये भी वर्कर को प्रोवाइड कराए जाएंगे। बाकी आपको जानना चाहिए कि चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है यहाँ के, विनय कुमार सक्सेना, हाल ही में अपॉइंटमेंट हुई है। ये कौन थे इससे पहले? के वी आई सी के चेयरमैन थे। ये मानकर चलिए अगर क्वेश्चन बनता है आपसे तो यही पूछा जाएगा कि हाल ही में दिल्ली के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर नियुक्त हुए हैं, इससे पहले ये किस पद पर थे? तो क्या थे? Khadi and village industries commission के चेयरमैन थे इससे पहले, याद रखिएगा। Which company has announced the launch of Startup School India? किस कंपनी ने स्टार्टअप स्कूल इंडिया शुरू करने की घोषणा की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन भी रहेगा गूगल। तो देखिए गूगल ने स्टार्टअप स्कूल इंडिया को लॉन्च करने की घोषणा की है और ये गूगल फॉर स्टार्टअप इनिशिएटिव के तहत शुरू किया गया है। इसके तहत कम से कम दस हज़ार स्टार्टअप्स को जो है यहाँ पर जो भी ये जो प्रोग्राम है स्टार्टअप्स के लिए, तो इसका बेनिफिट प्रोवाइड कराया जाएगा। आपको बता दें ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसके तहत जो गूगल है ये अलग अलग इन्वेस्टर्स और सक्सेसफुल एंटरप्रेन्योर्स और प्रोग्रामर्स उन सभी को एक टेबल पर इकट्ठा करेगा, है ना, ताकि जो स्टार्टअप्स हैं वो उनसे जो भी बेसिक्स हैं या फिर किस तरह से अपना कारोबार चलाना है उस तरह का डिस्कशन वगैरह कर सकें। लिखा है ना, this is a platform under which Google will bring together investors, successful entrepreneurs and programmers that startups from the smaller cities can to tap into and learn from the best. बाकी गूगल के बारे में आप जानते हैं सीईओ सुंदर पिचाई हैं और हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। Pariksha Sangam portal has been launched by, Pariksha Sangam portal CBSE द्वारा लॉन्च किया गया है। तो देखिए सीबीएसई बोर्ड ने एक पोर्टल लॉन्च किया है जिसका नाम है परीक्षा संगम। इसके तहत जो स्टूडेंट्स हैं, स्कूल रीजनल ऑफिसेस हैं, सीबीएसई बोर्ड हेडक्वार्टर्स हैं, उनको कनेक्ट किया जा सकेगा, उनको कनेक्ट किया जा सकेगा। तो इसके तहत सैम्पल पेपर्स भी आपको मिल जाएंगे और कोई असाइनमेंट है वो भी आपको मिल जाएंगे, प्रीवियस ईयर पेपर्स इसमें मिल सकते हैं। इसको तीन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, स्कूल्स गंगा, रीजनल ऑफिसेज यमुना और हेड ऑफिस सरस्वती।
ये पोर्टल का लिंक है। बाकी सीबीएसई के बारे में आपको जानना चाहिए, चेयरपर्सन नीति छिब्बर है, हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में है। French aerospace company Safran will set up its first aircraft engine maintenance, repair and overhaul यानी कि MRO facility in which city? फ्रांसीसी एरोस्पेस कंपनी सेफ्रान किस शहर में अपना पहला विमान इंजन रखरखाव, मरम्मत और ओवरहॉल सुविधा स्थापित करेगी? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, हैदराबाद। तो फ्रेंच एरोस्पेस मेजर कंपनी है ये, एक फ्रेंच की डिफेंस एयर एरोस्पेस से संबंधित कंपनी है, इसका नाम है सेफ्रान। तो इसने इसने कहा है कि हम 1200 करोड़ रुपए की लागत से अपना पहला aircraft engine maintenance, repair and overhaul facility Hyderabad Telangana में सेटअप करेंगे। महत्वपूर्ण करंट अफेयर है। चलिए प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर देखेंगे। Operation Narcos was launched by which agency? Railway Protection Force RPF. National Insurance Awareness Day is observed annually on which day? June 28th. Rang Ghar, the oldest amphitheatre in Asia, is located in which state? Assam. Which union, which union ministry released SDG National Indicator Framework Progress Report 2022? Answer is Ministry of Statistics and Program Implementation. French energy company Total Energies agreed to buy a 25% stake in Adani New Industries. Which express train running from Dibrugarh in Assam to Kanyakumari in Tamil Nadu currently holds the title of the longest train route in India both in terms of distance and time? Answer is Vivek Express. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहें। आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देख लेते हैं। What is NCCDS? इसकी फुल फॉर्म आप बताइएगा। What is India's rank on World Economic Forum's Travel and Tourism Development Index 2021? Bastille Day is celebrated on dash every year by French people around the world. Which country announced discovery of 31 million metric tons of gold deposits? Ministry of Environment, Forest and Climate Change will organize, uh, organized है ये क्योंकि ये ऑर्गेनाइज किया जा चुका है, organized Hariyali Mahotsav on dash July 2022 at Talkatora Stadium, New Delhi. तो किस तारीख को, जुलाई में किस तारीख को ये हरियाली महोत्सव मनाया गया, ये आप बताइएगा। Scientists in June 2022 have discovered the world's largest bacterium named Thiomargarita magnifica, magnifica, Thiomargarita magnifica. तो इस तरह का एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट बैक्टीरियम यहाँ पर डिस्कवर किया गया। आपको बताना है किस वाटर बॉडी में। तो कोशिश कीजिएगा कि छः के छः क्वेश्चंस के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें। यदि एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं।
साथ ही गाइस current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। और ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.